सुप्रभात बच्चों, कैसे हो? आशा करती हूँ आप अपने घर पर सुरक्षित होंगे और खुश होंगे। और मैं भगवान से भी यही प्रार्थना करती हूँ कि आप सदा खुश रहें। तो बेटा, घर बैठे बैठे थोड़ी सी पढ़ाई भी करनी है। तो कल हमने पढ़ा था संज्ञा के बारे में अध्याय नंबर आठ, और उसके बाद हमने भाववाचक संज्ञा पढ़ी थी और लिखी भी थी। तो ये काम तो आपने किया ही होगा। आज हम कर लेते हैं इसका बुक वर्क। तो आप भी अपनी बुक ले लो और मेरे साथ साथ भरना शुरू करो। वैसे आप बुक वर्क पहले ही भर लिया करो, इस समय तो सिर्फ मैं वीडियो भेजती हूँ, उस समय आप सिर्फ मिलान किया करो कि आपका कितना गलत है। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक से क, सही कथन के सामने सही तथा गलत के सामने गलत का निशान लगाना है हमें। सेवा जातिवाचक संज्ञा है तो क्या है? गलत। सेवा क्या है? भाववाचक संज्ञा है। लंबाई भाववाचक संज्ञा है, बिल्कुल सही है। यमुना व्यक्तिवाचक संज्ञा है, हाँ ये भी बिल्कुल सही है। सोना द्रव्यवाचक संज्ञा है तो ये भी सही है। इस द्रव्यवाचक की जगह अगर कहीं पर आपको पदार्थवाचक लिखा हुआ मिल जाए तो भी सही है, क्योंकि द्रव्यवाचक कह दो या पदार्थवाचक कह दो एक ही बात है। भीड़ समूहवाचक संज्ञा है, ये भी बिल्कुल सही है। शत्रु व्यक्तिवाचक संज्ञा है तो ये क्या है? गलत। क्यों है गलत? क्योंकि शत्रु तो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अगला है हमारा प्रश्न नंबर ख, सही विकल्प के सामने सही का चिन्ह लगाना है हमें। तो कल्पना की वाणी में बहुत खालिस्तान है, वे क्या है? मीठापन है, मीठा है या मिठास है? तो हमें तो क्या करना है जी, भाववाचक संज्ञा भरनी है इसमें। तो क्या आ गया? मिठास। वैसे मीठा भर भी देते तो वाणी बहुत मीठा है तो वैसे जचता भी नहीं, ठीक है। तो क्या आ जाएगा? मिठास। प्रश्न नंबर दो में अगला, इतना उपचार करवाया फिर भी उसके स्वास्थ्य में खालिस्तान जारी है, क्या है? गिरना, गिराना या गिरावट? तो सही शब्द क्या चुनेंगे हम? गिरावट। आगे है, नेताजी से हमारे खालिस्तान संबंध है, पारिवारिक संबंध है, पारिवारिक संबंध है या पारिवारिक संबंध है? तो सही शब्द कौन सा है? शब्द तो इसने सारे ठीक ठाक लिखे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मात्राओं में गड़बड़ कर रखी है। तो क्या आएगा? पारिवारिक संबंध। ठीक है।
अगला है चार में, खालिस्तान सभी बीमारियों का घर बन जाता है। बूढ़ापन, बुढ़ापा या बूढ़ा? तो बूढ़ा से भाववाचक संज्ञा क्या बनेगी? बुढ़ापा। तो बुढ़ापा सभी बीमारियों का घर बन जाता है। तो पाँच नंबर पे हमारा, हमें अपने खालिस्तान पर विश्वास होना चाहिए। पुरुष पर, पुरुष, पुरुषत्व पर या पुरुषार्थ पर? तो इसका आंसर उत्तर होगा हमारा ब, पुरुषत्व पर। अगला है, ये गै वाले जितने भी पर्सन हैं, ये सारे आपको पीडीएफ में मिलेंगे। अगला है हमारा घ, निम्नलिखित शब्दों से बनी भाववाचक संज्ञाओं पर सही का निशान लगाना है। तो इसमें ये जो शब्द दे रखे हैं, इसमें भाववाचक संज्ञा कौन सी है? इन तीनों में से हमें एक पर सही का निशान लगाना है। इन तीनों में से यानी कि एक सही है। नीच का नीचाई, नीचता, नीचापन। क्या उत्तर होगा हमारा सही? ब, नीचता। लंबा लंबा का सही क्या होगा? स, लंबाई। बच्चा का बचपन, सज्जन का सज्जनता, स वाला सही होगा। अहम का अहंकार अहंकार किसको कहते हैं? घमंड को। अगला देखिए, भाववाचक संज्ञा बनाइए। ये जातिवाचक संज्ञा है भाई सारी, इसमें हमें क्या बनानी है? भाववाचक संज्ञा बनानी है। डाकू का डाका, काला का कालीमा, प्रसन्न का प्रसन्नता, गिरना का गिरावट, ठंडा का ठंडक, दुष्ट का दुष्टता, प्रभु का प्रभुता, चोर का चोरी, गरीब का गरीबी। प्रश्न नंबर छह देखिए, निम्नलिखित शब्दों का संज्ञा भेद लिखिए। अब इन शब्दों में हमें ये बताना है कि ये कौन सी संज्ञा के शब्द हैं, जातिवाचक हैं या भाववाचक हैं या व्यक्तिवाचक हैं। अगर आपने पढ़ा होगा अच्छी संज्ञा का टॉपिक तो अपने आप बताओगे। नगर कौन सी संज्ञा है भाई? जातिवाचक संज्ञा। अच्छाई कौन सी संज्ञा है? भाववाचक संज्ञा। क्यों? क्योंकि ये दिखाई नहीं देती, महसूस की जाती है। पीतल है ये द्रव्यवाचक संज्ञा या पदार्थवाचक संज्ञा। घोड़ा जातिवाचक संज्ञा, उड़ान भाववाचक संज्ञा, दूध द्रव्यवाचक संज्ञा, गोदावरी व्यक्तिवाचक संज्ञा, पर्वत जातिवाचक संज्ञा। भाई पर्वत की बात हो रही यहाँ पर, अगर हम हिमालय साथ लगा देते हिमालय पर्वत तो व्यक्तिवाचक होता और सारे पर्वत किसमें आ जाएँगे? जातिवाचक में। अगर स्पेशल नाम होता है तो व्यक्तिवाचक में। सेना समूहवाचक। अगला प्रश्न नंबर छह। प्रश्न नंबर छह लास्ट है हमारा, निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञाएँ छाटिए और उनके भेद लिखिए। भाई इसमें से संज्ञा छाटनी है और उसका भेद लिखना हमें। फतेहपुर सीकरी आगरा में है। भाई फतेहपुरी सीकरी को अंडरलाइन करो और कौन सी संज्ञा हो जाएगी? व्यक्तिवाचक संज्ञा। ठीक है, आगरा एक शहर है, फतेहपुरी सीकरी प्रसिद्ध जगह का नाम है। ईशिता एक साहसी लड़की है। लड़की क्या है भाई? जातिवाचक संज्ञा। ठीक है, क्या हो जाएगा? जातिवाचक। उनकी आँखों से आँसू टपक रहे थे। आँखों और आँसू कौन सी संज्ञा हो गई? जातिवाचक संज्ञा। ताजमहल की सुंदरता अनुपम है, तो ताजमहल क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा और सुंदरता शब्द जो दिया गया है ये भाववाचक संज्ञा है। ठीक है, अशोक को तक्षशिला का शासक बनाया गया, तो अशोक और तक्षशिला दो, अशोक तो नाम हो गया और तक्षशिला एक विद्यापीठ का नाम है, तक्षशिला विद्यापीठ जहाँ पर लोग बच्चे पढ़ाई करते हैं। तो ये क्या हो गए? दोनों प्रसिद्ध हैं, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो आशा करती हूँ आपने अपनी बुक का साथ साथ पूरा बुक वर्क भर लिया होगा और इसको याद भी करेंगे। धन्यवाद।